दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि Flipkart se order kaise kare. सो दोस्तों, अगर आपको Flipkart से कोई भी चीज़ मंगानी हो, घड़ी वड़ी, कपड़े वपड़े, तो आप आसानी से मंगा सकते हो। सो दोस्तों, आज की वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको Flipkart को ओपन कर लेना है। दोस्तों, Flipkart को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च वाले बॉक्स में कोई भी, जैसे भी कुछ भी प्रोडक्ट मंगाना हो, आपको यहाँ पर पहले सर्च करना पड़ेगा। जैसे कि मैं यहाँ पर मुझे एयरबड मंगाने हैं, तो यहाँ पर मैं सर्च कर लेता हूँ ईयरबड, ई ए आर ईयरबड। दोस्तों, इतना करने के बाद आपके सामने काफ़ी सारे ईयरबड आ जाएंगे। अगर दोस्तों आपको इनमें से कोई भी पसंद आता हो तो आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है। दोस्तों, क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर रेटिंग वगैरह कुछ भी लिखा होगा, आप पढ़ लेना आराम से। सो दोस्तों, इतना करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पर नीचे बाय नाउ पे क्लिक करना है। दोस्तों, बाय नाउ पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। आप लोग देख सकते हो। आपको सिंपली यहाँ पर नीचे करना है एड एंड कंटिन्यू, आपको इस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों, क्लिक करने के बाद आपके सामने फिर से एक बार इस तरह का इंटरफेस खुल के जा, आ जाएगा। आपको सिंपली यहाँ पर नीचे कंटिन्यू पे, कंटिन्यू पे क्लिक करना है, कंटिन्यू। दोस्तों, कंटिन्यू करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से ऑप्शन खुल के आ जाएंगे पेमेंट के। आप अगर पेमेंट के ऑप्शन खुल के आ जाएंगे काफ़ी सारे, net banking, wallet, UPI, cash on delivery. अगर दोस्तों आप लोग अगर पेमेंट पहले करना चाहते हो वो भी कर सकते हो, अगर आप पेमेंट प्रोडक्ट आने के बाद करना चाहते हो वो भी आप कर सकते हो। सो दोस्तों, मैं यहाँ पर cash on delivery करूँगा। दोस्तों, आप भी अपने लिए ऐसे कर सकते हो। सो दोस्तों, मैं फ़िलहाल यहाँ पर cash on delivery पे क्लिक करूँगा। दोस्तों, क्लिक करने के बाद यहाँ पर लिखा आ रहा है प्लेस ऑर्डर, तो आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है प्लेस ऑर्डर पे। अब दोस्तों आपको नीचे यहाँ पर दिखा हुआ है कंफर्म ऑर्डर, आपको यहाँ पर एक बार ऑर्डर को यहाँ पर कंफर्म कर देना है। सो दोस्तों, यहाँ पर मैं कंफर्म कर देता हूँ। सो दोस्तों, यहाँ पर मैंने order confirm कर दिया है, आपको थोड़ी देर रुकना है। सो दोस्तों, आप लोग देख सकते हो ये ऑर्डर हो चुका है मेरा ऑर्डर प्लेस। सो दोस्तों, आप भी अपने लिए इस तरह से ऑर्डर कर सकते हो Flipkart से, काफ़ी आसान है। सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।